Hello everyone, welcome to ExamQuest. UPSC EPFO exam में current affairs को लेकर काफ़ी ज़्यादा डर है एस्पिरेंट्स के मन में, उसी के रिगार्डिंग इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। अगर हम प्रीवियस ईयर पेपर को एनालाइज करें तो हम देखेंगे कि गवर्नमेंट स्कीम्स की सबसे ज़्यादा वेटेज थी और इस बार भी आप उम्मीद कर सकते हैं कि गवर्नमेंट स्कीम्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इंडिया के अंदर लगभग साढ़े तीन सौ के आसपास स्कीम्स हैं और वो सारी की सारी कोई भी कवर नहीं कर सकता। तो आपका फोकस होना चाहिए कि कम से कम आप इस टाइमलाइन की सारी स्कीम्स को कवर कर लें। ये टाइमलाइन हम इसलिए सेलेक्ट कर रहे हैं क्योंकि हमारे हिसाब से पेपर रिवाइज नहीं हुआ होगा और जो epfo का पेपर मई के अंदर होने वाला था वही पेपर आपको अभी मिलने वाला है। तो हमने उसी हिसाब से इस टाइमलाइन के अकॉर्डिंग कवर किया है। तो आप भी कम से कम, ये आपके प्रायोरिटी में होना चाहिए कि कम से कम आप इतना पीरियड कवर करके जाएं। इसमें भी आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है गवर्नमेंट स्कीम्स के ऊपर, क्योंकि एक बार पढ़ ली इसमें से क्वेश्चन आया तो आप उसको मार्क करके आ जाएंगे। तो गवर्नमेंट स्कीम्स आप हमारे चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा UPSC के कुछ फेवरेट टॉपिक्स रहते हैं, जैसे कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जो कि खबरों में थी, डिफेंस एक्सरसाइजेस, इनको भी हमने अपने चैनल पर कवर करा रखा है और कुछ इस तरह से कवर करा है कि अगर आप इन वीडियोस को देख लेते हैं शुरू से एंड तक तो आपको ये वीडियो के अंदर ही याद हो जाएगी, तो आपको इसकी ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी होगी। आप इसको थोड़ा सा स्पीड बढ़ा के भी देख सकते हैं और उससे भी आपकी अंडरस्टैंडिंग में कोई ज़्यादा फर्क नहीं आएगा। इकॉनमी के भी कुछ टॉपिक्स हम ऑलरेडी कवर करा चुके हैं। जो इसकी रिमेनिंग टॉपिक्स हैं इकॉनमी के current affairs के, वो आपको परसों तक कोशिश करेंगे कि आपको कल ही मिल जाए, लेकिन परसों तक ही आपको हम प्रोवाइड करने की कोशिश रहेगी हमारी। ये सारी की सारी चीज़ें हमने अलग अलग वीडियो में कवर कराई थी, इसीलिए कल से मैं आपको इन सभी वीडियोस की एक मैराथन सेशन बना दूंगा, जैसे स्कीम्स का एक मैराथन सेशन, ऑर्गेनाइजेशन का एक मैराथन सेशन, तो आप एक ही जगह पे इन सारी चीज़ों को कवर कर सकते हैं। ठीक है, तो ये जैसे चार घंटे के अंदर स्कीम्स कर ली, फिर उसके बाद ऑर्गेनाइजेशन कर ली आपने डेढ़ घंटे के अंदर, तो इस तरह से आप current affairs कवर कर सकते हैं। इसके बाद आपको अगर फोकस करना है इन सब चीज़ों के बाद, तो आप फोकस करेंगे साइंस एंड टेक के ऊपर, इनिशिएटिव के ऊपर। परसों सुबह आपको साइंस एंड टेक की भी वीडियो मिल जाएगी और उसके ही थोड़े टाइम के बाद आपको इनिशिएटिव की वीडियो भी प्रोवाइड करने की कोशिश रहेगी। ठीक है, ज़्यादा समय नहीं होगा इन दोनों के बीच में, जल्दी जल्दी आपको ये प्रोवाइड करने की कोशिश है। उसके बाद आपको इंटरनेशनल रिलेशन की भी वीडियो करा देंगे, लेकिन अगर आपको टाइम परमिट ना करे तो आप इंटरनेशनल रिलेशन को बस एक बार ही आप बस सुन लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इसके ऊपर फोकस मत कीजिए। लेकिन ये वो चीज़ें हैं जो आपको कम से कम एक मिनिमम स्टैंडर्ड है कि आप इतना ज़रूर करके जाएं current affairs के लिए। इस टाइम पर बहुत ज़्यादा मटेरियल ना पढ़ें, तो अगर आप कहीं और से ऑलरेडी पढ़ चुके हैं तो उनके ऊपर भरोसा रखिए और उन्हीं को ही बार बार रिवाइज करते रहिए, क्योंकि इस टाइम पर नया मटेरियल पढ़ने से अच्छा है पुराने मटेरियल को रिवाइज करना। इसके अलावा जो आपके टॉपिक्स रह जाते हैं वो हैं ये वाले। इन टॉपिक में से आपको एनवायरनमेंट और कल्चर अभी बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है। बुक्स और आपके रिपोर्ट्स एंड इंडिसेस, इनकी हम एक लिस्ट कंपाइल करके अपने Telegram Channel पर डाल देंगे। अगर टाइम परमिट करेगा तो हम इसकी एक छोटी छोटी वीडियो बना के आपको ये वीडियो भी प्रोवाइड कर देंगे, लेकिन उससे पहले हम ये Telegram Channel पर लिस्ट ज़रूर आपको दे देंगे, तो आप वहाँ से इन लिस्ट को कवर कर सकते हैं। इसमें हमें दो या तीन दिन लगेंगे, उसके बाद आपको ये मिल जाएगी। फिर जो रिमेनिंग टॉपिक बचते हैं जैसे कि इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट, स्पोर्ट्स और अवार्ड, इनके लिए आपको कहीं से भी कोई लिस्ट मिलती है, किसी चैनल ने कवर कराया हुआ है या किसी मैगजीन में आपको मिलती है, तो आप वहाँ से कर सकते हैं। हम इसको क्यों नहीं कवर करा रहे? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फैक्चुअल हो जाता है और इसमें पता लगा पाना कि क्या चीज़ पूछी जाएगी वो बहुत ही मुश्किल काम है। इसको पता लगा पाना इतना आसान नहीं है। और इसके उसके बाद भी क्वेश्चन क्या आएगा, एक से दो क्वेश्चन आएंगे और वो भी हमने कवर किए होंगे या नहीं किए होंगे उसकी गारंटी नहीं होती, इसलिए हम इसके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे हैं। पर सबकी अपनी स्ट्रेंथ होगी होती है। अगर आपको लगता है कि आप फैक्चुअल चीज़ें अच्छे से याद कर सकते हैं तो आप इनको बिल्कुल कवर करें। इसकी लिस्ट आपको कहीं ना कहीं ज़रूर मिल जाएगी, किसी ना किसी ने ज़रूर कवर कराई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आने वाले समय में हमारा चैनल एक वन स्टॉप सॉल्यूशन बनेगा current affairs के लिए, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो यूपीपीएससी का हो, UPSC का हो या फिर एसएससी का हो, आपको उन्हीं के रेलेवेंट current affairs हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। हमारा जो मेजर फोकस रहता है वो ये होता है कि UPSC जैसे एग्जाम्स हैं या फिर स्टेट पीसीएस जैसे जो एग्जाम्स हैं, इनके अंदर current affairs की जो अंडरस्टैंडिंग होती है उस अंडरस्टैंडिंग को डेवलप कराया जाए कि कोई चीज़ न्यूज़ में थी तो वो क्यों थी, उसकी क्या इंपॉर्टेंस थी हमारे देश के लिए, ताकि आप ना केवल प्रीलिम्स बल्कि मेंस के अंदर भी उन इन्फॉर्मेशन को यूज़ कर सकें। तो उसी तरह से हम कवर कराएंगे। अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए आपको वन लाइनर current affairs अलग से प्रोवाइड किया जाया करेंगे। यह हम मंथ वाइज कराएंगे तो हर एक जैसे गवर्नमेंट स्कीम्स हैं उस महीने की जो भी न्यूज़ में रहेगी उसकी आपको एक सिंगल वीडियो मिल जाएगी। उसी तरह इनिशिएटिव की एक वीडियो, इंटरनेशनल रिलेशन की एक वीडियो, ऐसे करके हम इन सभी चीज़ों को कवर किया करेंगे। epfo एग्जामिनेशन के बाद यानी पाँच तारीख के बाद हमारे चैनल के ऊपर आपको एनवायरनमेंट का प्रीलिम्स का पूरा का पूरा कोर्स मिलेगा। तो आप एनवायरनमेंट के जो भी स्टैटिक पोर्शन है साथ के साथ current affairs है वो हमारे चैनल से कवर कर सकते हैं प्रीलिम्स 2021 के लिए। अभी प्रीलिम्स 2021 और मेंस 2021 के लिए हमारे कुछ पास्ट कमिटमेंट्स थे जिनकी वजह से हमारा शेड्यूल अभी थोड़ा सा बिजी चल रहा है। तो ये जो current affairs वाली चीज़ें हैं ये चीज़ें हमारी जनवरी से स्टार्ट हो पाएंगी, जब हमारा ये मेंस का सारे के सारे कमिटमेंट पूरे हो जाएंगे 2021 के, उसके बाद से current affairs का चीज़ें स्टार्ट होंगी। लेकिन जो एनवायरनमेंट का हमारा प्रीलिम्स का कोर्स है वो आपको epfo Exam के कुछ ही दिनों के बाद यहाँ पे मिल जाएगा। epfo Exam के लिए अगर आपका कोई सब्जेक्ट अभी रहता है और आप उसको कवर करना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर आपको इन सभी सब्जेक्ट के मैराथन सेशन मिल जाएंगे और इन सभी सेशन को आप डबल स्पीड पे भी देखेंगे तो भी आपको ये समझ में आ जाएगा। काफ़ी स्लो तरीके से और काफ़ी डिटेल तरीके से इनको समझाया है। और जो हमारे नोट्स हैं वो सारे के सारे हमने स्टैंडर्ड मटीरियल से ही बनाया है, जैसे SPECTRUM हो गया, लक्ष्मीकांत हो गया, तो आप वहाँ से भी इन चीज़ों को कवर कर सकते हैं। Thank you.